के क्लास 9 की exercise 13.1 का जो question number 4 है question मा हम से बोला गया है the paint in a certain container is sufficient to paint an area equal to 9.375 meter square how many bricks of dimensions 22.5 cm, 10 cm, 7.5 cm can be painted out of this container question मा हम से बोला गया है के एक container है और उसमें इतना paint है के वो जो है 9.375 meter square area पर हो सकता है ठीक है अब उस paint से क्या करा गया है कुछ इटे paint की गई है तो हमें हाँ पर ये बताना है कि इस paint से कितनी इटो पर paint हो सकता है यहीं कितनी इटे paint की जा सकती है जबकि जो हर एक इट की जो measurement है हमें यहाँ पर given है कि उस इट की जो है length 22.5 cm है और इसकी जो breath है वो 10 cm की जो height है 7.5 cm तो हमें यहाँ पर ये बताना है कि इस measurement की जो ये इटे हैं ये कितनी इटे जो है paint हो पाएंगी ठीक तो देखिए उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले हमें जो ये इट की जो measurement given है इस एक इट का जो है total surface area हमें निकालना पड़ेगा क्योंगी जो paint होगा वो इट के हर surface पर होगा यहीं के total surface area पर होगा तो हमें इस हर एक इट का जो है टोटल सर्फेस एरिया निकालना पड़ेगा जो एक इट का टोटल सर्फेस एरिया आएगा उसको हम उससे हम जो है इस एरिया को डिवाइड कर देंगे तो हमें number of bricks मिल जाएंगी तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले हमें जो एक इट है उसका total surface area निकालना पड़ेगा तो यहाँ पर आप लिखें 4-1 brick जब आप एक brick के लिए काम करेंगे तो L आपके पास कितना है 22.5 cm B कितना है आपके पास 10 cm H आपके पास कितना है 7.5 cm अब तो टोटल सर्फेस एरिया ओफ वन ब्रिक तो ब्रिक जो होती है वो क्यूबोइट के आगार की होती है तो इसका total surface यह रहा है कितना हो जाएगा हर surface पर paint होना है तो 2 into L B प्लस B H और प्लस H L थीक अब यहां पर 2 ऐसी रखे हैं तो additive को तो आप ऐसी रखेंगे 22.5 की multiply जब 10 से करते हैं तो í listeners से चरएग प्लस 10 की multiply जब 7.5 से करेंगे तो 75 आ जाएगा प्लस अब इन दोनों की multiply जब हम करेंगे तो इन दोनों की multiply आपकी आजाएगी देखिए जब points वाले number की multiply हम करते हैं तो point हटा के multiply आप कर लिया करें तो इन दोनों की multiply करें तो हमारे पास आ चुकी है 16875 अब एक और दो एक और दो दो डीट बात यहां पर point लगा देंगे आप अब इन सब को क्या कर लेंगे आप एड़ कर लेंगे जब इनको हम एड़ करेंगे तो इन दोनों को जब एड़ करेंगे तो यह आ जाएगा आपके पास 300 और प्लस 168.75 और इन दोनों को जब आप एड़ करेंगे तो यह आ जाएगा आपके पास 468.75 इन दोनों की जब multiply करेंगे 2 की multiply 468.75 से point द तो आपने यहां पर देखा कि जो एक इट है उसका जो टोटल सर्फेस अरिया आया है वो आपके पास कितने सेंटिमेटर स्कॉयर आ चुका है अब देखिए हमारे पास जो है one brick का total surface area आ चुका है अब हम क्या करेंगे इस area से इस total surface area को divide करेंगे मगर आप यहा पर यह देखें कि यह जो area है यह cm2 में है और यह m2 में है तो जब भी हम किसे किसी को divide करते है यह multiply करते हैं हमारे पास unit 10 जैसी होनी चाहिए तो हम क्या करेंगे इस centimeter square को भी meter square में convert करेंगे अब देखिए अब आपको एक बात ये मालूम है अगर कभी centimeter को हम meter में convert करते हैं तो हम hundred से divide करते हैं इसी तरीके जगर centimeter square को meter square में convert करेंगे तो hundred की power two से divide करेंगे तो अब hundred की power two को अगर हम देखते हैं तो यह 10,000 बन जाता है कितना बन जाता है 10,000 तो हम क्या करेंगे इस centimeter square को meter square में convert करने के लिए हम 10,000 से divide कर देंगे जब 10,000 से divide आप करेंगे तो point हटाएंगे और point के बाद यहां पर 2 digit है तो नीचे 2 digit 2 zero आ जाएंगे उसके बाद यहां से अगर हम देखते हैं तो यह 9, 3, 7, 5, 0 और upon में 1 और 6 zeros यहां पर बन जाएंगे 0 से 0 खतम हो जाएगा जब भी ऐसा होता है कि upon में 1 के साथ कुछ 0 बचे हुए हो तो उपर वाला number आप लिखें और upon में 1 के साथ जितने 0 होते हैं उतने digit बाद इधर से count करके point लगा दें तो यहां पर 5 zeros हैं तो यहां पर 1, 2, 3, 4 हमारे पास 4 digit हैं तो एक 0 अपने पास से लगा कर यहां पर point लगा दें यहां पर point से पहले बुछ नहीं होता है तो 0 आ जाता है यह meter square हो चुका है ठीक है number of bricks जो आ जाएंगी वो कैसे आएंगी यह जो 9.375 meter square area है इसको हम क्या कर देंगे इसको 0.09375 इस area से क्या कर देंगे divide कर देंगे निकि 1, 8 brick के total surface area से इस पूरे को divide कर देंगे तो अब आप यहां पर यह देखें कि point उपर भी है नीचे भी है point उपर से और नीचे वाले से हम हटा देंगे मगर जब ऐसा होता है कि उपर और नीचे दो दरफ से point हटाते हैं तो हम यह दरूर देख लेते हैं कि point के बाद digit किधर कम है अगर हम बात करते हैं तो उपर digit कम है हो पर 10 डिट हों यहाँ हाँ पर फाइव डिट हैं तो जितने diet कम होती है जिधर कम होती है उतनेTS लगा लेटा यहाँ पर फाइव डिट थे यहाँ पर ट्वीन होता है ऩर फाइव गाल सकती होई है यह तो हैं कितना हमारे पास कितना जाएगा हमारे पास या जाएगा 100 तो 100 ब्रिक्स जो है इससे जो है पेंट हो जाएंगे इस काम सब्सक्राइब